जैसे होएगा फिर से आप सब लोगों का बहुत बहुत स्वागत है जैसे कि आपको पता होगा आज हो चुके है 24 तबंबर आर एससे जीरी कॉंस्टेबल की फॉर्म शुरू होने वाले हैं तो इस वीडियो के माध्यम से मैं आप लोगों को बताऊंगा दोस्तों स्वागत देना है। आप लोगों को नाया रिजिटेशन करना होगा जिल लोगों का पहले रिजिटेशन हो चुका है, वो डिरेट यहाँ से लिगन I.D. पासवर्ड डालके लोग इन कर सकते हैं। लेकिन मैं आपको डीटेल में बता दू, रेजिटेशन करने के लिए आपको ऐसा पेज मिलेगा, यहाँ पर आपको कुछ बेसिक इंफॉर्मेशन जैसे आधर कार्ड नमबर, नाम, पिता का नाम, माता का नाम, डेट ओव बर्थ, साथी साथ आप लोगों की 10th क्लास की जो माक्षिट है, उसका रोल नमबर, 10th क्लास में जो आपका बोर्ड है, MP बोर्ड, CBSC बोर्ड या जो भी स्टेट बोर्ड है, वो डालना होगा, उसके बाद आप लोगों को 10th का पास की है, वो आपको यहाँ फिल करनी है, उसके बाद आप लोगों को जेंडर, मोबाइल नमबर, email ID यहाँ पर डाल देनी होगी, सम्मिट करने के बाद दोस्तों आप लोगों का ID पासवर्ड जनरेट हो जाएगा, साथी ID पासवर्ड के साथ आप लोग इन कर सकते हैं, लोग इन करने के लिए पहली बार आप लोगों को एक नया पासवर्ड बनाने के लिए बोला जाएगा, जो कि अप सुविदा के साथ से बना लीजिएगा, जैसे ही दोस्तों आप लोग इन पर क्लिक करेंगे, जो second page होगा, जहाँ पे आपको address, आप लोग की जो category है, वो सब fill करने को आएगा, वो हो यहाँ पे आप लोग फर लीजिएगा, category फरने के बाद nationality, उसके बाद आप लोग को कोई भी एक पहचान चिन नहीं आप डालना होगा, जैसे आप लोग के कहीं पर तिल हो, कहीं पर जोट का निशान हो, आप लोग fill कर दीजिए, उसके बाद यहाँ पे नीचे option आता है, विकलांग वाला, विकलांग वाला जो है, उन लोग टिक लगाईए, जो लोग नहीं है, उसको छोड़ दीजिए, उसके बाद 14 को छोड़ के 15 नंबर पॉइंट पर जैसे आप आएंगे, वहाँ पे आपको अपना permanent address फिल करना होगा, permanent address और present address दो address होते हैं दोस्तों, जिनके सेम हैं, वो दोनों ही address में आप लोग सेम कर दीजिए, जिनके अलग-अलग हैं, वो ध्यान रखें, वो यहाँ पर दोनों address आप लोग फरना, जहाँ पर पर्मानेट address आपके गाउं का है, तो वो फिल कीजिए, और temporary यानि की present address जो आप लोग के शहर का, या फिर आप कहीं पढ़ रहे हो, वहाँ का है, तो आप लोग वहाँ पर इसको फिल कीजिए, चाहें तो आप लोग दोनों में permanent address भी डाल सकते हैं, उससे कोई issue नहीं आएगा, यहाँ पर दोस्तों आप लोग फिन को डालने के बाद, यहाँ पर 60 number में yes, पेटिक लगा दीजिए, अगर आपका same address है, अगर same नहीं है, तो no predict लगा सकते हैं, उसके बाद दोस्तों जैसे ही, आप लोग save करेंगे, आपकी details कुछ इस परकार से save हो जाएंगे, जहाँ पर आप लोग को दिख रहा होगा, additional and contact details saved successfully, फिर आपको आई agree पे click करना होगा, और यहाँ पर final submit करना होगा, final submit करते समय आपके mobile और mail दोनों पे ही OTP प्राप्त होंगे, तो आप लोग उसमें से OTP को देखके यहाँ पे fill कर दीजिगा, दोनों में से कोई भी एक OTP आप लोग को यहाँ पर डालना है, दोनों OTP कमबसरी नहीं है, उसके बाद के अपचा कोड फिल करके आप लोग इसको submit करेंगे, तो आप लोग का जो registration की प्रक्रिया है वो पूरी हो जाएगी, registration की प्रक्रिया पूरी होने के बाद दोस्तों आप लोग को यहाँ पर registration नमबर और आपको confirmation मिल जाएगा, फिर आप OK कर दीजेगा, OK करने के बाद आपको दोबारा से login करना होगा, जो आपका ID, password है, आपको दोबारा से उसको fill करके login करना होगा, तो लोग इन होने के बाद आप लोग को यहाँ पर पहले नमबर पर ही देख रहा होगा, Constable GD in Central Armed Police 4 CRPF, यानि की SSC GD का जो notification है, वो सबसे पहले नमबर पर मिलेगा, यहाँ पर आपको date भी दिख रही होगी, 24 नमबर से शुरू हो रहे हैं, 31 दिसमबर तक चलेंगे, तो यहाँ पर apply now पर आप लोग क्लिक करतीजिए, अपलाई पर क्लिक करने के बाद, आप लोग के पास जो इंटर्फेस होगा, फॉरम अपलाई करने का वो open हो जाएगा, यहाँ पर दोस्तीन चीजिए विशेश ध्यान रखिएगा, कि फॉरम अपलाई करते समय सारी की सारी information आप लोग चेक कर लें, क्योंकि SSC में एक बाद सम्मिट करने के बाद, आपको संशोधन का समय नहीं दिया जाता, उसके बाद दोस्तें यहाँ पर आप लोग देख पा रहे होगे, पंदर अनुमर पर एज रिलक्षेशन, जिन लोग को रिलक्षेशन मिलता है, SCHT, OVC का, वो यहाँ पर ले सकते हैं, जिनको नहीं मिलता हो, डायाट नो पर क्लिक कीजिए, NCC वालों के लिए विशेश चेहान रखना, ABC के सेटिविकेट वालों को यहाँ पर विशेश नंबर दिये जाएंगे, तो जो भी आपको बस सेटिविकेट हो, फिर आप लोगों का जो भी ग्रह जिला है, यानि कि मूल लिवासी आप लोगों का जो है, वो आपको सेलेक्ट यहाँ पर कर लेना होगा, जिला सेलेक्ट करने से पहले आप लोगों को राज्य सेलेक्ट करना है, या फिर नहीं तो आप लोग यहाँ पर यह से नो जो भी अपनी साब से कर सकते हैं उसके बाद थोड़ा सा नीच चाहिए यह important बहुत बिंदू है दोस्तों यह बहुत ही महतुपून पार्ट है यहाँ पर आप लोग को preference फिल करना है preference क्या फरना है वो मैं आपको दिखा देता हूँ कि A से लेके H तक आप लोग के पास BSF, CIBS, CRPF, SSB, ITBP, AR और SSF के post दे रखी हैं अब आप लोग को मैं बता दूँ कि इन सभी में कितनी कितनी vacancy निकली हैं जिसके साबसे आप लोग इसमें apply कर सकेंगे तो दोस्तों आप लोग देख पारे हूँ कि यहाँ पर मैं आपको post दिखा रहा हूँ इन सभी post वो में कितनी कौन सी category में post निकली हैं जिसके साबसे आप लोग apply कीजिए जो कि विशेस्त और महोती महत्वपोन बिंदू है जैसे ही आप लोग अपनी post देख लेंगे देखने के बाद आप लोगो इन मैसे जो ABCD जो code है इनको आप लोगो यहाँ पर फिल करना होगा एक ही करके आप लोग यहाँ पर अपने code फिल कर लीजिए तो दोस्तों code फिल करने के बाद आप लोग 25 नुमबर में बहुत important बाद बता दो दोस्तों कि आप लोग जो भी फोटो अप्लोड को रहेंगे वो फोटो नया होना चाहिए नाम डेट उस पर डेली होने चाहिए देख पारे होंगे आप लोग यहाँ पर हम लोगोंने फोटो सेलेक्ट कर लिया अगर आप 24 अगस्तर से पहले का फोटो लगाते है तो इसके आप स्वहम जिम्मेदार होंगे आपका फॉरम रिजेक्ट हो सकता है उसके बाद आप लोग आई अगरी पर क्लिक कीजिए नीचे काप्चा कोड है उसको फिल कर दीजिए काप्चा कोड को फिल करने के बाद आप लोग को नीचे एक ओप्शन दिखेगा जिसमें आप लोग प्रिवियू या फिर आप लोग सम्मेट कर सकते हैं प्रिव्यू पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे, अब अपने जुड़ी इंफॉर्मेशन आपने भरी है, उसी इंफॉर्मेशन को दुबारा से चेक कर पाएंगे, चेक करने के बाद आप लोग जब संतुष्ट हो जाएं तो इसको फाइनल सम्मेट कर दीजिए, सम्मेट करने के हैं, जैसे कि आप लोग नीचे देख पाएंगे, अपलिकेशन स्टेटस पर आप लोग जाके देख पाए उगे, वरम कम्प्लीट हो चुका है, डॉकॉमेट अप्लोड हो चुका है, अपलाई हो चुका है, फीज एक्जम्ट हो चुकी है, और जैसे यह आप लोग वो उपन हो जाएगा और जो print preview है वो आप लोगा कुछ इस परकार से दिखेगा तो दोस्तों यहाँ पर हमने SSC GD Constable का फॉर्म आसानी से अपने मुवायल से भरना सीख लिया अगर आपको कोई समस्य आती है तो आप लोग हमें कमेंट कीजिए साथ ही SSC GD Constable के पलपल के देरे हमारी चैनल के साथ